Hello Children's, Class First, Read the Chapter 3, Our Cloths, हमारे कपड़े We wear, we wear clothes to cover our body. हम क्या पहनते हैं? अपनी बाड़ी पर कपड़े. They protect us from heat, cold and rain. यह हमें किस से बचाते हैं? heat, cold and rain, यानि सर्दी, गर्मी और बर्सा से, ठंड से, गर्मी से और बर्सा से हमें बचाते हैं. They also make us look smart. और कपड़े पहन कर हम कैसे लगते हैं? smart, अच्छे लगते हैं. अब यहां दिया गया है time to do. यहां कुछ cloths दिये गए हैं. second पर umbrella है and third पर t-shirt है. तो आपको क्या करना है? इनके names लिखना है. next है हमारा, there are three main types of season in our country. हमारे देश में कितने तरह के season होते हैं? three types of season होते हैं. they are summer season, winter season and rainy season. कौन-कौन से होते हैं? summer season, यानि गर्मी. winter season, यानि सर्दी. and rainy season, rainy season means बर्साथ. we wear different type of cloth according to different season. हम कपड़े जो season होता है, उसके according ही पहनते हैं. हमारा first है summer cloths, यानि गर्मी की कपड़े. it is very hot, it is summer season. हमारा जो summer season होता है, गर्मीयां होती हैं, वो कैसी होती हैं? बहुत गर्म होती हैं. we wear cotton cloths during summer season. तो हम कैसे कपड़े पहनते हैं? cotton की कपड़े पहनते हैं. they keep us cool, we get cotton from cotton plants. हमें वो जो cotton कपड़े होते हैं, वो कैसा रखते हैं? cool, यानि ठंडे होते हैं वो. we get cotton from cotton plants. यह हमें कहां से मिलता है? हमारा जो cotton का plants लगता है, उससे हमें रूई मिलती है, skirts, frocks, trousers, etc, यह जो दिये गए हैं, shorts, नेकर है, skirt है, frock है, trousers, मारा pant है, यह कपड़े किसके हैं, cotton के बने हुए हैं, rainy cloths, यानि की परसाथ के कपड़े, it rain a lot during rainy season, we wear raincoat and use an umbrella, हमारी rainy season में क्या होता है, पानी बहुत बरसता है, और स्टाइम हम क्या पहनते हैं, raincoat और अम्रेला, क्या करते हैं, use करते हैं, in rainy season, they protect us from getting weight in rain, some people also wear gumboots, परसाथों के अंदर हमें अम्रेला और जो हमारी jacket होती है, raincoat होता है, वो हमें किस से बचाता है, भीगने से हमें बचाता है, some people also wear gumboots, और कुछ लोग क्या पहनते हैं, gumboots, यानि चमडे के एक तरह के boots होते हैं, जो पानी में खराब नहीं होते हैं, और भीगते नहीं हैं, winter cloths, यानि सर्दियों के कपड़े, it is very cold in winter season, हमारा जो सर्दियों का season, winter season होता है, जब क्या होता है, बहुत ज़्यादा सर्दी पढ़ती है, we wear gumboots, during winter season, जब हम क्या पहनते हैं, उनके कपड़े पहनते हैं, they keep us warm, we get wool from ship, some woolen, cloths, our weather, cap, gloves, muffler, jacket, etc, यह जो हमें वुलंग के कपड़े होते हैं, उनके कपड़े होते हैं, तो यह हमें किस से बचाते हैं, सर्दियों से बचाते हैं, यह गरम होते हैं, और हम क्या के पहनते हैं, cap, यानि टूपी लगाते हैं सर्दियों में, gloves पहनते हैं हाथों में, muffler, jacket, कई कपड़े पहनते हैं, sweater, यह दिया है, sweater, woolen, cap, glove, muffler, and jacket, We also wear a cloth made of silk, कुछ कपड़े, किसके बने होते हैं, silk के, we obtain silk from silkworm, हमें यह खांस किस से मिलता है, silkworm, यानि silk का जो कीड़ा होता है, उससे हमें यह silkworm मिलता है, Some people wear special cloths, these cloths are cold their uniform, we also wear a uniform in school, इनसे कुछ अलग कपड़े बनाये जाते हैं, और हमारे uniform तरह तरह की ट्रेसे बनाये जाती हैं, जो uniform हम पहनते हैं, वो किसकी होती हैं, हमारे कुछ ट्रेसे जैसे हमारी स्कूल की होती हैं, आपने देखा होगा, पुलिस की ट्रेस अलग होती है दॉक्टर की ट्रेसलग होती है, यानि की different different types की uniform होती है, पुछ चिल्डर्न्स यह हमारे सीजन है, मैं आपको समझा दिया है, so is shifter को आप chapter 3 को आप अच्छे तरह से read करेंगे, और जो उसमें clause की जो length दिये गए हैं, उसे आप learn करेंगे, ओके